Hello everyone, welcome back to your channel. आज की इस वीडियो के अंदर अपने एक private college के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया है, उसकी Placement Cycle कैसी है, वहाँ पे Fee Structure कितना लगता है, वहाँ पे एडमिशन फ़ीस कितनी है, वहाँ पे और क्या क्या फैसिलिटीज़ आपको college प्रोवाइड करता है। सो, अभी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल पर नए हो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन पे ऑल पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक एंड हर जगह प्लीज़ शेयर कर देना एंड एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी हो। एंड साथ ही मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि मैं पूरी प्लेलिस्ट बना रहा हूँ जिसके अंदर अपने सारे private college के बारे में बात करेंगे कि जहाँ पर Placement भी अच्छा है और वहाँ पर एडमिशन फ़ीस भी काफ़ी कम है, तो वो वाले कॉलेजेस भी अपने को कवर करने चाहिए as a student point of the view से। तो इसलिए मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया जिसके अंदर अपने सारे के सारे ऐसे कॉलेजेस के बारे में बात करेंगे। सो बिना देर करे अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello guys, my name is Keshav Lakhotia from IIT Dhanbad. आज की इस वीडियो में हमने बात कर रहे हैं Rungta College of Engineering and Technology, जिसे प्यार से बोलते हैं लोग आरसीईटी। तो यार ये वाला जो college है इसमें ऐसी बात नहीं है कि इसका एडमिशन फ़ीस कम है, साथ में इसका Placement Cycle भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो मतलब इसका जो Placement है वो भी काफ़ी अच्छा है, highest Placement काफ़ी अच्छा गया हुआ है इसका यहाँ का। एंड साथ में एडमिशन फ़ीस भी मतलब काफ़ी कम है एज़ कंपेयर टू अपने यदि आईआईटी के college से कंपेयर करें या अपने एनआईटी के college से कंपेयर करें या मतलब गवर्नमेंट college से आप कंपेयर करोगे तो इसका एडमिशन फ़ीस काफ़ी ज़्यादा कम है। क्योंकि यदि private college में अपने देखते हैं तो private college का जो एडमिशन Fee Structure होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, लाइक बिट्स पिलानी का, लेकिन कहीं ना कहीं तो Placement में भी वो फ़र्क दिखेगा ही आपको। तो अभी अपने देखते हैं सबसे पहले इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था। तो यार ये सबसे पहले जो ये जो college है काफ़ी ज़्यादा पुराना college है। इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो 1999 में हुआ था, जो अपने under the Rungta group of institution है उनके जो एफिलेटेड है छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद टेक्निकल यूनिवर्सिटी, जिसे अपने बोलते हैं C S V T U, and approved है by the All India Council of Technical Education, जो मतलब ए आई सी टी ई। तो इनके साथ ये college अप्रूव्ड हुआ हुआ है और ये काफ़ी पुराना college है, तो इस कारण इसका Placement भी काफ़ी ज़्यादा सही है। तो अपने इसमें बात करते हैं कि जो Rungta College of Engineering है किधर, मतलब ये भिलाई छत्तीसगढ़ के, ठीक है। तो यदि यार आपको एस्टेब्लिशमेंट की बात कर ही रहे हैं तो अपने सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि यार आपको यदि इस college के अंदर, आ, क्योंकि ये one of the top college है, क्योंकि इसके अंदर एडमिशन फ़ीस काफ़ी ज़्यादा कम है, इसका जो Placement है वो भी काफ़ी सही है। तो यहाँ का जो अपने टॉप college में यदि आपको एडमिशन लेना चाहते हो, ये कि आपकी N A C A grade हो और N B S F approved college है, तो उसके लिए एक ये बेस्ट, बेस्ट ऑप्शन है। तो कौन सा college है? Rungta College of Engineering and Technology, ठीक है। एंड साथ में आप इसकी बात कर लेते हैं कि यार इसका एडमिशन कैसे होता है, मतलब इधर क्या क्या आपको Eligibility Criteria देखने पड़ते हैं कि यहाँ पे इस college में भी आपको एडमिशन लेना है तो इसका एडमिशन लेने के लिए आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी आपकी होनी चाहिए, ठीक है। तो यार एडमिशन इसका काफ़ी ज़्यादा सिंपल ही है। यार देखो इसमें एडमिशन प्रोसेस होता है कि आर सी ई टी का जो बेस होता है उसके मार्क्स पर ही है छत्तीसगढ़ के प्री इंजीनियरिंग टेस्ट होता है। क्योंकि देखो ये college छत्तीसगढ़ के अंदर है तो इसमें एक छत्तीसगढ़ का पहले प्री इंजीनियरिंग टेस्ट होता है, लाइक सी जी पी ई टी बोलते हैं उस पर, उसके मार्क्स के बेसिस पे आपको इसमें यहाँ पे डिपार्टमेंट्स मिलते हैं कि आप कौन से डिपार्टमेंट्स के अंदर जाना चाहते हो। एंड साथ में आप इसमें जेई मेन के थ्रू भी एंटर ले सकते हो। यार अब अभी आप जेई मेन के एस्पिरेंट्स हो और आपको यदि आपको लगता है कि यार मेरा थोड़े से मार्क्स कम आ रहे हैं जेई मेंस के अंदर, तो यदि आपको लगता है कि यार मेरे को एक private college में भी थोड़ा सा ध्यान लगाना चाहिए, तो ये वाला college आपके लिए बेस्ट हो सकता है, क्योंकि इसकी Admission Fee भी काफ़ी कम है एंड Placement भी काफ़ी अच्छा ही है एंड बाकी जो फैसिलिटीज़ वो भी आपको अभी बताता हूँ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कम से कम कैंडिडेट्स होता है, यदि आप जेईई मेन का एग्जाम देके इसमें आ रहे हो तो कम से कम आपके ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए हो, क्योंकि इस पर सेवेंटी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया लगता है, तो सेम क्राइटेरिया इधर भी लगेगा, ठीक है। और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स सारे सब्जेक्ट अवेलेबल है। और इसमें जो जो मेनली जो एडमिशन होता है, ये जो आपको मैंने क्राइटेरिया बताया है बी टेक Courses के लिए है, ठीक है, कि या, या तो आपका वो C G P E T test का, का होना चाहिए, उसके मार्क्स के बेसिस पे आपको मिलेगा, या आपके जेईई मेन के बेसिस पे आपको ये college मिलेगा, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे यार देखो जो बिहार के जो स्टेट के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी एक थोड़ा सा बेनिफिट है, वो क्या है यार देखो कोई जो बिहार का स्टूडेंट जो बिलोंग करता है ना, तो उनके पास यदि इस college के Bihar student credit card available है, जिनका एडमिशन हो जाएगा, और बिहार स्टूडेंट कार्ड के द्वारा, मतलब यहाँ पे जो बिहार स्टूडेंट जो बच्चे होते हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे थोड़ी सी फैसिलिटीज़ अवेलेबल जो बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड है, तो उसके थ्रू भी यहाँ पे college में एडमिशन हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा मेरे को लगता है कि ये थोड़ा सा उनके लिए रिलैक्सेशन है, ठीक। तो अब अपने बात करते हैं कि यार ये जो college है, ऐसा नहीं है कि जैसे सेमेस्टर चालू हो रहा है तो तभी आपको एंट्री मिलेगी। इसमें एक, क्योंकि private college आप समझ सकते हो, तो इसके अंदर आप थोड़े से लेट भी एंट्री कर सकते हो बीटेक Courses के लिए। तो मतलब थोड़ा लेटर एंट्री हो तो थोड़ा लेटर फाइन भी लग जाएगा, नो डाउट, बट हाँ कि अब इसमें आप लेट भी एंट्री कर सकते हो। लेकिन आप जैसे कोई गवर्नमेंट college होता है लाइक I I T, N I T, इन सब के साथ आप ऐसा नहीं कर सकते, ठीक। तो अब यहाँ पे अपनों ने इसके एडमिशन की बात कर ली है, तो अब थोड़ा इसका Fee Structure भी देख लेते हैं, इसका Fee Structure कितना है। देखो यार इसका जो Fee Structure आपको मैं कब से बता रहा हूँ कि काफ़ी इसका कम है। लाइक आपको बता देता हूँ कि इसका जो एनुअल फ़ी है, एनुअल फ़ी है जो बीटेक प्रोग्राम का, वो है इसका एटी फाइव थाउजेंड। यार आपको बता देता हूँ कि जो आईआईटी के अंदर मेरा एनुअल फ़ी लगता है वो है करीबन टू लाख, केवल ट्यूशन फीस की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे कितना लगता है एटी फाइव थाउजेंड। मतलब मैं गवर्नमेंट college के अंदर पढ़ता हूँ तो भी टू लाख है, और यहाँ पे private college में होके भी एटी फाइव थाउजेंड है। लेकिन कहीं ना कहीं आप ये बोलोगे कि भैया आप तो आईआईटी में हो, तो आईआईटी का एक अलग ही रुतबा है और प्राइवेट तो प्राइवेट ही होता है। देखिए वो बात तो ठीक है, लेकिन यदि आपको आईआईटी में ना सब जेईई एडवांस दे सकते हो, बट हाँ यदि अपने कंपेयर करें किसी और private college से भी, लाइक अपने बिट्स पिलानी से कर लें, या कोई बिट्स पिलानी से भी नहीं करते, थोड़े और नीचे वाले college में आते हैं, तो वहाँ पर भी आप इसे कंपेयर करोगे तो इसका जो Fee Structure है काफ़ी ज़्यादा मतलब कम है। इसलिए आपको मैं बोल रहा था कि जो अपने कंपेरेटिवली करें, अपने गवर्नमेंट college से नहीं, अपने इसके private college से कंपेयर करें, तो इसका जो Fee Structure है काफ़ी ज़्यादा कम है। तो मतलब इसका एटी फाइव थाउजेंड आपका एनुअल फीस लग रहा है, तो आप मोटा मोटी हिसाब लगा लो कि आपका चार साल के अंदर तीन लाख साठ हज़ार के आसपास लगेगा। प्लस साथ में अब इसकी हॉस्टल फीस और मैस फीस भी है, तो इसके साथ आपका टोटल फीस कितना बढ़ जाता है आपको मैं बता देता हूँ। तो यार आपका मतलब जो चार साल का जो बीटेक कोर्स है यहाँ पे five point nine two lakh में हो जाएगा, मतलब five lakh ninety two thousand के अंदर आपका ये जो यहाँ पे एडमिशन हो जाएगा। और यदि आप सी एस ब्रांच में एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं, जो मतलब काफ़ी बच्चों की पसंद भी होती है, तो यार उसका भी एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। क्योंकि एंड ये, ये जो वीडियो है मैंने Education ji जो कंपनी उनके साथ कोलैब करके बनाई है, तो यदि आपको एडमिशन लेना है तो वो लोग आपको काफ़ी इसमें हेल्प भी कर देंगे Education जी वाले, जिसका मैंने उनका कॉन्टैक्ट्स नंबर एंड उनके जो लिंक्स है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं, तो आप वहाँ पे जाके उनसे क्वेरी करके आप उनसे बात कर सकते हैं। तो अपने बात कर रहे थे कि इसमें टोटल फीस कितनी लगेगी, तो इसमें टोटल फीस लगेगी five point nine two lakh five lakh ninety two thousand. इसके अंदर आपका खाना पीना पढ़ना पुढ़ना सब आ जाएगा इसके अंदर इंक्लूडेड, ठीक है। तो ये सब आप तो साथ में अपनी बात करते हैं इसकी Placement की, इसका उसका Placement कैसा है। यार देखो इसका जो Placement है वो काफ़ी सही है, क्योंकि इसने काफ़ी कंपनीज़ के साथ टाई अप कर रखा है। तो कौन कौन सी कंपनीज ने टाई अप कर रखा है, काफ़ी रेप्यूटेड कंपनीज है। लाइक आपको बता देता हूँ, T C S, Wipro, Infosys, Tech Mahindra, Capgemini and बहुत सारी कंपनीज़ है जिनके साथ मतलब इतनी आपको अच्छी अच्छी कंपनीज़ बता दी है कि ये कंपनीज़ आई आई टीज़ और में अच्छी अच्छी कंपनीज अच्छे अच्छे कॉलेजेस में आती है। मतलब इन्होंने इन कंपनीज़ के साथ भी टाइप कर रखा है, तो मतलब ये वाली कंपनीज़ उधर भी उस college में भी आती है, तभी कारण उसमें highest Placement इतना लगता है। तो यार देखो यहाँ का जो highest Placement लगा था अभी जो वो है, देखो ये क्योंकि college है 1999 का है, काफ़ी पुराना college है, तो इसका जो highest Placement था वो 48 लाख का था, ठीक है। तो ये मतलब आप ऐसा समझ लो कि बहुत कम बजट के अंदर आपका एडमिशन भी हो गया एंड साथ में आपका क्या कहते हैं highest Placement भी काफ़ी ज़्यादा था। लेकिन आप बात करोगे भैया ये तो आपने highest Placement बता दिया, एवरेज कितना लगेगा? देखो यार एवरेज Placement का जो होता है यार आप खुद समझ सकते हो कि जो इसका एवरेज Placement होगा वो अराउंड पाँच से छः लाख के पर एनम में होगा, ठीक है। तो एवरेज Placement में इसमें आ जाता है क्योंकि एवरेज Placement के अंदर सारे ब्रांचेज इंक्लूडेड हो जाएंगी, सारे बच्चों को डिवाइड किया जाता है, तो मतलब कहीं ना कहीं यदि किसी बच्चे का नहीं भी लगता है तो वो जीरो में इंक्लूड हो जाएगा। लेकिन यह ऐसा नहीं होता क्योंकि इनका इतने सारी कंपनी का टाइप होता है, तो किसी ना किसी हर बच्चे किसी ना किसी college किसी ना किसी कंपनी में तो लग ही जाता है। मान लो किसी किसी बच्चे का दो लाख में लगता है लेकिन किसी बच्चे का बारह लाख में लगता है, तो कहीं ना कहीं अपने उसका एवरेज लेंगे तो बारह plus two fourteen, fourteen by two seven, तो सेवन लाख का एवरेज आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं इस प्रकार से चलता है एवरेज का सीन। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हो कि इसका जो एवरेज Placement पैकेज आपको मैंने बता दिया है four to five lakh per annum लगता है, या फाइव टू सिक्स लाख कह सकते हो, मोरली अराउंड उसके अराउंड ही रहता है। तो यहाँ का जो Placement Cycle है वो काफ़ी सही था। आपको मैंने कंपनीज बता दी कि इसका टाइप्स है, और भी बहुत सारी कंपनीज है जिसका मैं लिंक जो Rungta College of Engineering and Technology है इसका मैं लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, जहाँ से आप इसके बारे में थोड़ा और भी जान सकते हैं। क्योंकि मेरे को इस वीडियो के अंदर आपको मैंने क्या क्या बता दिया, एडमिशन बता दिया, एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, ठीक है, Fee Structure बता दिया, Placement बता दिया, ठीक है, क्योंकि यही मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। उसका जो Hostel Life आपको मैं बता रहा था काफ़ी ज़्यादा सही है, इनमें काफ़ी सारे जैसे क्लब्स बने हुए हैं डांस के भी, म्यूज़िक के भी, एंड साथ ही में यदि आपको कोई सोशल कल्चरल एक्टिविटीज़ में चाहिए ना तो आप वहाँ पे भी जा सकते हैं इस क्लब्स के थ्रू। एंड साथ में यहाँ पे स्पोर्ट्स की फैसिलिटी भी काफ़ी सही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि यार जो बच्चे के लिए स्पोर्ट्स के लिए कल्चरल के लिए जो जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए वो सब इसके अंदर ऑलरेडी अवेलेबल है, ठीक है। अब इसका कंक्लूजन अपने याद पूरा करें, पूरी वीडियो कंक्लूड करें तो Rungta College of Engineering Technology आपको इस college के बारे में बात कर रहे थे। इसका देखो एडमिशन कम फीस के अंदर आपका अच्छा Placement भी हो जाएगा। आपको यदि एडमिशन लेना है, आपको जैसे मैंने बता दिया वीडियो के अंदर ही, आपको एडमिशन लेना है तो मैंने इसका Education जी वालों की कॉन्टैक्ट्स आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं, आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं ईजिली। आप उनसे बात करके यदि आपको एडमिशन करवाना है तो आप वहाँ पर करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा जो आपको पूरा बताया है कि अब आप बोलोगे भैया इसमें एप्लीकेशन फ़ीस तो लगेगी ना, देखो यार ये जो college है इसका जो एप्लीकेशन फ़ीस है एकदम जीरो है, ठीक है, एकदम ज़ीरो रुपीज़ है। और जो Rungta College में एडमिशन लेना चाहते हो या जेईई मेन के एग्जाम के द्वारा भी देना चाह जा सकते हो, या आपको मैंने बताया था कि एक टेस्ट लेते हैं ये प्री इंजीनियरिंग का, तो आप उसके थ्रू भी इसके अंदर एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो आई थिंक, तो क्या भैया इसके लिए जेईई मेन का एग्जाम देना ज़रूरी है? तो मैं ऐसा कहूँगा कि यार आप जेईई मेन का एग्जाम तो दो यार, क्योंकि जेईई मेन का एग्जाम देना ही ज़रूरी है। अब जेईई मेन का एग्जाम तो वैसे दे भी रहे हो, ठीक है, तो केवल आप प्री इंजीनियरिंग टेस्ट के भरोसे मत रहो। आप जेईई मेन का एग्जाम दे रहे हो, आपका अच्छा नंबर आ जाता है तो हो सकता है आप इससे अच्छे वाले college में चले जाओ, एंड आपको लगता है कि नहीं यार मेरे को इसी college में जाना है, तो आप इस college में भी जा सकते हो। लेकिन आपकी जेईई मेन का यदि एग्जाम दिया हुआ होगा और आपकी अच्छा परसेंटाइल आया हुआ होगा तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको इस college के अंदर आराम से सी एस ब्रांच मिल जाएगी। तो I think this is my side. और मुझे लगता है कि पूरा college को अपने कंक्लूड करें तो college काफ़ी सही है बच्चों के लिए भी, एंड क्योंकि कम एडमिशन फ़ीस के अंदर Placement भी ठीक ठाक हो रहा है, एंड इसका जो highest Placement आपको बताया 48 लाख का था, तो मुझे ऐसा लगता है कि आई थिंक कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। आ, मैंने इस ऐसे college जो private college है उन पर बताऊँ क्या और वीडियोज़ बनाने वाला हूँ, तो आप इस प्लेलिस्ट को सेव कर लेना, क्योंकि मैं इसी प्लेलिस्ट के अंदर सारी वीडियोज़ को ऐड करता चला जाऊँगा, ठीक है। तो आई थिंक जितने भी private college होते हैं जिसके जो बच्चों के थोड़े से नंबर कम आ रहे हैं, परसेंटाइल कम आ रहे हैं, क्योंकि मुझे ऐसे बच्चे भी मिले थे जिसके 15 परसेंटाइल आ रही है या 20 परसेंटाइल आ रही है, ठीक है, तो उन बच्चों के लिए भी ये वाले college काफ़ी ज़्यादा सही हैं, ठीक है। And hope so you like this video, please like share and subscribe my channel. And सबसे पहले यार अब सबसे पहले एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना, और आप लोगों के लिए मैंने बहुत अच्छा व्हाट्सअप ग्रुप बनाया था जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, एंड साथ में वो वीडियो को भी बताऊंगा। मैं, मैं चाहता हूँ कि आप वो वीडियो देखो, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैंने काफ़ी अच्छी चीज़ें बताई है, क्योंकि आप लोगों के लिए मैंने एक व्हाट्सअप ग्रुप क्रिएट किया है जो सीरियस जेई एस्पिरेंट्स है, तो आप उससे भी मेरे साथ कनेक्टेड हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो भी डाउट्स होते हैं अपने, एंड साथ में मैं उसके अंदर पोल्स डिस्कशन करवाता रहूँगा, वेबिनार्स लेता रहूँगा, तो आप लोगों को वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स भी मिलते रहेंगे, ठीक है। So hope you like this video, please like share and subscribe my channel. Thank you, bye bye.